सुप्रभात बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पृष्ठ संख्या तिरसठ। हम पढ़ रहे थे पाठ क्रमांक आठ, दो बैलों की कथा। याद है आप लोगों को कहाँ तक हुआ था? हाँ, झूरी नाम का एक किसान था, उसके दो बैल थे, हीरा और मोती। झूरी अपने बैलों को बहुत प्यार करता था। एक दिन झूरी के पत्नी का भाई गया आया और दो बैलों को ले गया। वो वहाँ से काम करवाता था और उनको रूखा सूखा भूसा खाना खाने को देता था। तो एक दिन वो दोनों बैल वहाँ से भाग के आ गए। फिर आया गया और उनको ले गया। उनको दोनों को दिन भर काम करवाता था, मारता था, पीटता था और उनको खाने में रूखा सूखा भूसा देता था। लेकिन गया की बेटी जीत बेटी उन दोनों बैलों को बहुत प्यार करती थी, उनको रोटियां देती थी। और गया ने दोनों बैलों को मोटी मोटी रस्सियों से बांध के रखा था। वो रस्सियाँ वो छुड़ाने की कोशिश करते थे लेकिन उनको नहीं आ रहा था। तो गया की बेटी ने दोनों बैलों की रस्सी खोल दी। अभी हम आगे बोले पढ़ेंगे, ठीक है। हीरा और मोती की खुशी का ठिकाना न था। जब उन्होंने उसने रस्सी खोल दी तो वो बहुत खुश हो गए और उनकी खुशी का ठिकाना नहीं था, क्योंकि अब वे मुक्त थे। थोड़ी दूर जाने पर उन्हें मटर का खेत दिखाई पड़ा। जब वो दोनों हीरा मोती निकले तो थोड़ी दूर जा रहे थे तो उन्हें क्या दिखा? मटर का खेत। दोनों भूखे तो थे ही, हरी हरी मटर देखकर मुंह में पानी आ गया। उन दोनों को बैलों को यानी मुंह में देखे, हरी हरी मटर देखे तो उनके मुंह में पानी आ गया। दोनों खेत में घुस गए। अभी दो चार घास ही खाए थे कि दो आदमी लाठियां लेके उनके पीछे दौड़ पड़े। उनको भूख लगी थी तो मटर देख के वो खेत में घुस गए। और अभी दो चार घास खा ही पाए थे कि दो आदमी लाठियां लिए उनके पीछे दौड़ पड़े और दोनों को पकड़कर कांजी हाउस में बंद कर। कांजी हाउस बैलों जहाँ पे बैलों को रखा जाता है उसको कांजी हाउस बोलते हैं। हीरा और मोती को पूरा दिन खाने को एक तिनका भी न मिला। कांजी हाउस में बंद थे। जैसे अपराध करते हैं तो कहाँ बंद करते हैं? जेल में। ऐसे ही बैलों को जहाँ रखते हैं उनको बोलते हैं कांजी हाउस। तो वहाँ पे उनको एक भी खाने को कुछ भी नहीं मिला था। उन्होंने देखा कि कांजी हाउस में कई भैंसे, कई बकरियां, कई घोड़े, कई गधे थे, पर किसी के सामने चारा नहीं था। कांजी हाउस में भैंसे थे, बकरियां थे, घोड़े थे, गधे थे, लेकिन किसी के सामने चारा नहीं था। सभी बहुत दुर्बल दिख रहे थे, यानी खाना न मिलने के कारण वो दुर्बल दिख रहे थे। हीरा ने मोती से कहा, यहाँ से निकलने का एक ही उपाय है कि दीवार तोड़ दी जाए।
हीरा ने मोती से कहा कि यहाँ से निकलने का एक ही उपाय है, दीवार तोड़ दी जाए। रात होते ही हीरा ने दीवार पर सींग मार मार कर थोड़ी सी दीवार तोड़ दी। जब उन्होंने एक उपाय किया कि यहाँ से भागना है तो दीवार तोड़ना पड़ेगा तो रात होते हीरा ने क्या किया, दीवार पर सींग मार मार कर दीवार तोड़ दी। चौकीदार ने जब यह देखा तो उस, उसे मोटी रस्सी से बाँध दिया। जब चौकीदार ने देखे कि ये दीवार तोड़ रहे हैं तो उनको तो उसे मोटी रस्सी से बाँध दिया। अब मोती ने सींग से दीवार पर धक्का मारा तो आधी दीवार गिर पड़ी। दीवार गिर, गिरते ही अधमरे से पड़े हुए जानवर उठ खड़े हुए। फिर मोती ने क्या किया, सींग से दीवार तोड़ दी और जो बाकी बाकी जो बैठे थे, वहाँ पे पड़े थे, वो पड़े हुए जानवर उठ खड़े हुए। पहले तीनों घोड़ियाँ सरपट भाग निकली और वहाँ पे जो घोड़ियाँ थी, घोड़ियाँ वहाँ से भाग निकली। फिर बकरियाँ भी निकली, उसके बाद भैंसे भी निकल गए। यानी जहाँ वो जितने भी जानवर थे, वो दीवार गिरते ही स, वो भाग निकले। गधे अभी भी वही खड़े थे, गधे नहीं भगे थे, वो वहीं पे खड़े थे। मोती ने गधों को सींगों से मार मार कर बाहर निकाला। मोती ने क्या किया, गधों को सींगों से मार मार कर बाहर निकाला। मोती ने हीरा के गले में पड़ी रस्सी तोड़, तोड़ने का प्रयास किया, परंतु सफल न हुआ। मोती ने क्या किया, हीरा के गले में जो रस्सी बाँध के रखी थी वो रस्सी तोड़ने का प्रयास किया, लेकिन वहाँ पे सफलता नहीं मिली। हीरा ने मोती से कहा, तुम भाग जाओ। हीरा ने मोती से क्या कहा, तुम भाग जाओ, नहीं तो तुम्हें बहुत मार पड़ेगी। हीरा कह, हीरा ने कहा मोती से कि तुमने तो दीवार तोड़ दी, तो वहाँ से क्या करो, अभी भाग जाओ, नहीं तो बहुत मार पड़ेगी। मोती ने आँखों में आँसू भरकर कहा, मैं इतना स्वार्थी नहीं हूँ कि मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाऊँगा। वो बोल रहे हैं कि तुमको यहाँ बाँध के रख, बाँध के रखा है और तुम्हें छोड़कर मैं कहीं नहीं जाऊँगा। मैं इतना स्वार्थी नहीं हूँ कि मैं तुम्हें छोड़कर जाऊँगा। एक सप्ताह तक दोनों मित्र वहाँ बंधे पड़े रहे। फिर दोनों को, दोनों वहीं पे रहे। किसी ने चारे का एक तिनका भी न डाला। किसी ने उनको चारे का एक तिनका भी न डाला। एक सुबह कांजी हाउस वालों ने दोनों को नीलाम कर दिया। एक दिन फिर क्या होता है वहाँ पे, एक सुबह कांजी हाउस वालों ने दोनों को नीलाम कर दिया, किसी और को उन्होंने बेच दिया और एक व्यापारी ने उन्हें खरीद लिया। एक व्यापारी ने उन्हें खरीद लिया। दोनों बहुत दुर्बल हो चुके थे, हड्डियाँ निकल आई थी। उनको एक सप्ताह तक कुछ भी खाने को मिला नहीं था, इसलिए वो कैसे हुए हो गए थे, एकदम दुर्बल हो गए थे। ऐसे उनकी हड्डियाँ निकल आई थी। भूख प्यास से बेहोल दो, बेहाल दोनों बैल चुपचाप व्यापारी के साथ चले जा रहे थे। व्यापारी ने उनको खरीद लिया तो दोनों को भूख और प्यास दोनों लगी थी, तो चुपचाप व्यापारी के साथ चले जा रहे थे। जिस रास्ते से व्यापारी उन्हें ले जा रहा था वह उन्हें कुछ जाना पहचाना लगा। व्यापारी ने खरीद लिया और जिस रास्ते से वो जा रहे थे वो रास्ता उनको पहचाना जैसा लगा।
शरीर में बिजली सी दौड़ गई। उनको एकदम से धक्का लगाने लगा कि हम ये रास्ता जानते हैं। वो थोड़े खुश हो गए। ये तो वही रास्ता है जो झूरी के घर को जाता है। उन्होंने वो रास्ता पहचान लिया और वो क्या है बोले, उनको थोड़ी स्फूर्ति आ गई। उनको थोड़ी स्फूर्ति आ गई कि ये रास्ता कहाँ जाता है, झूरी के घर की तरफ जाता है। दोनों ने दम लगाकर व्यापारी से झटके से रस्सी छुड़वाई और भागने लगे। दोनों ने क्या करे, जो रस्सी से वो बांध के रखे थे वो व्यापारी के हाथ में, व्यापारी से हाथ से वो झटके से रस्सी छुड़वाई और वहाँ से भागने लगे। वे बैल आगे आगे और व्यापारी पीछे पीछे, बैल आगे आगे और व्यापारी पीछे पीछे। भागते भागते हीरा और मोती अपने घर पहुंच गया। उनको रास्ता पहचाना दिखा और वहाँ से उन्होंने व्यापारी के हाथ से रस्सी छुड़वा ली और वहाँ ज़ोर ज़ोर से भागने लगे और कहाँ पहुँच गए, घर पहुँच गए। उन्हें देखकर झूरी बहुत खुश हुआ। जब दोनों बैलों को देखा तो झूरी बहुत खुश हुआ और उनसे लिपट गया। इतने में व्यापारी भी दौड़ा दौड़ा वहाँ आया और अपने बैल वापस मांगने लगा। उतने में व्यापारी उनके पीछे पीछे आया, दौड़ा दौड़ा आया और अपने बैल वापस मांगने आया। मोती ने तुरंत व्यापारी पर सींग चलाया और व्यापारी वहाँ से जान बचाकर भागा। जब वो व्यापारी उन दोनों बैलों दोनों बैलों को लेने वापस आया तो मोती ने क्या किया, अपने सींग से उसको मारने की कोशिश की तो वहाँ से जान बचाकर वो भाग गया। झूरी की पत्नी भी वहाँ आ, आई और उसने दोनों के माथे चूम लिया, दोनों को माथा चूम लिया। फिर झूरी भी आई और बैल मिलने के कारण उसको भी उसने भी दोनों के माथे चूम लिए। धन्यवाद, फिर मिलेंगे।